Khoj World में आपका स्वागत है और Khoj World में आज हम आपको बताएंगे दुनिया की 7 खूबसूरत जगहें। अगर आप वहां नहीं गए तो आपका जीना बेकार है। कौन सी हैं वो दुनिया की 7 खूबसूरत जगहें? इसको जानने से पहले आप हमारे चैनल को Subscribe कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। दुनिया के 7 अजूबों के बारे में तो बहुत से लोगों को पता है, लेकिन दुनिया में कई ऐसी जगहें हैं जो बेहद खूबसूरत और आश्चर्यचकित करने वाली हैं। आज हम आपको दुनिया की कुछ ऐसी ही खूबसूरत और हैरान कर देने वाली जगहों के बारे में बताने जा रहे हैं। बेहद खूबसूरत इन जगहों को देखने से लगेगा जैसे कि यहाँ कोई विजुअल इफेक्ट हो, लेकिन ये सभी जगहें असल में मौजूद हैं। अगर आप भी अपनी छुट्टियों में किसी बढ़िया जगह घूमने का प्लान बना रहे हैं तो इन प्लेसेस को अपनी लिस्ट में जरूर शामिल कर लें। तो कौन कौन सी हैं ये जगहें? सबसे पहले हम बात करेंगे समुद्र में गुफाओं की। ये ऐसी एक जगह है जो अमेरिका की सबसे बड़ी झील में स्थित एपोस्टल द्वीप हैं, जिन्हें ज्वेल्स ऑफ लेक सुपीरियर कहा जाता है। झील में उठी ऊंची लहरों से बनी रेतीली नुकीली चट्टानों का खूबसूरत नज़ारा देखते ही बनता है। झील के किनारे की इन चट्टानों के ऊपर पौधों की सैकड़ों प्रजातियां हैं। आप गौर से देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है ये झील। दोस्तों, इस झील का पानी देखिए कितना ट्रांसपेरेंट है। आप अगर कोई चीज़ नीचे डालोगे तो भी आपको एज it is दिखेगी। अब बात करेंगे ब्राज़ील के उत्तरी तट की। यहाँ रेत के टीले नीले दूर आसमान से मिलते हुए दिखाई देते हैं। ये दृश्य हैं फोर्टलेजा से 300 किलोमीटर दूर पश्चिम में एक छोटे से गांव जेरिकोआकोरा का। ईरान के विक्टर मतेई इस जगह के बारे में लिखते हैं कि यहाँ समय मानो गायब हो जाता है। दोस्तों, अगर आप इस जगह को देखते हैं तो एक टक निहारते ही रह जाते हैं। ऐसा महसूस होता है कि मानो इसको देखते ही रहें, समय कब बीत जाता है कुछ पता नहीं चलता। ये यहाँ की खूबसूरती है जिसके कारण ऐसा लगता है। बात करेंगे कोलंबिया का ऊंचा कैथेड्रल की। पहाड़, जंगल और नदी। इक्वाडोर की सीमा से लगे कोलंबिया के शहर इपियालेस में गोथिक कैथेड्रल है ये। इसका नाम है लास लजास। इसके 100 मीटर नीचे देखिए कितनी शानदार नदी बह रही है। ऐसा लग रहा है कि मानो एंडीज के जंगलों के बीचों बीच इसे रख दिया गया हो। बात करेंगे सफ़ेद संगमरमर की। ये राजस्थान के उदयपुर जिले में स्थित रणकपुर का मंदिर है। दुनिया के सबसे बड़े जैन मंदिरों में से एक और खूबसूरत जगह मानी जाती है दोस्तों। ये मंदिर जैन धर्म के पहले तीर्थंकर भगवान आदिनाथ को समर्पित है। इसकी खासियत ये है कि ये मंदिर 1000 से अधिक नक्काशीदार खम्भों पर टिका है और ये सभी सफ़ेद संगमरमर से बने हैं। दुनिया में एक हाथी और 108 सांपों की मूर्तियां हैं और ख़ास बात यह है कि सभी मूर्तियां मार्बल के एक पत्थर से तराशी गई हैं। बात करेंगे तिब्बत के पौराणिक पहाड़ की। हालांकि पूर्व की संस्कृति में माउंट कैलाश काफ़ी विख्यात है। 6600 मीटर ऊंचा कैलाश पर्वत पश्चिमी देशों के लोगों के लिए किसी रहस्य से कम नहीं है। कैलाश पर्वत को भगवान शिव का निवास माना जाता है और यह सिंधु, ब्रह्मपुत्र, गंगा की सहायक नदियों के उद्गम स्थलों के निकट है। बात करेंगे पाकिस्तान की रहस्यपूर्ण घाटी की। पाकिस्तान में ये खूबसूरत जगह है कलश। देखिए, अपनी आंखों से देखिए कितनी खूबसूरत नजर आ रही है ये घाटी। जितना नाम पवित्र है उतनी ही सुंदर है ये घाटी। पाकिस्तान के उत्तर पश्चिम और हिंदुकुश पर्वत श्रृंखलाओं के बीच बसी इस घाटी के प्राकृतिक नज़ारे बेहद मनमोहक हैं। जानकार सैलानी एक बार ज़रूर पाकिस्तान की कलश घाटी जाने की सिफारिश करते हैं। अब बात करेंगे अबू धाबी के रेतीले समंदर की। दुनिया की सबसे बड़ी खाली जगह रेत के ये समंदर सऊदी अरब से लेकर यमन, ओमान और संयुक्त अरब अमीरात तक फैले हैं। एलिजाबेथ फगन कहती हैं कि मैंने यूट्यूब पर वीडियो देखा और यकीन नहीं कर सकी कि धरती पर ऐसी असल जगह भी हो सकती है। वह कहती हैं कि जब मैं वहाँ गई तो और भी हैरान थी क्योंकि ये मेरी कल्पनाओं से भी सुंदर था। ये थी आज की 7 सबसे खूबसूरत जगह। दोस्तों, आप अपने घूमने की लिस्ट में ज़रूर इनको शामिल कीजिए, नहीं तो ऐसा लगेगा जैसे दुनिया में ऐसे ही आए और ऐसे ही चले गए। Khoj World में आज इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।